नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। तो दोस्तों तारीख है 27 नवंबर 2022 और दिन है रविवार, और यहाँ पर मैं NIFTY के फार्मा, आईटी इन सब स्टॉक्स के एनालिसिस लेकर आया हूं वीकली बेसिस पर, जो कि आप नेक्स्ट सप्ताह जब शुरू हो रहा है मार्केट तो क्या इसके इंपॉर्टेंट सपोर्ट होंगे, क्या उसके इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस होंगे, इन सब की बात करेंगे, लेकिन वीकली बेसिस पर। वीडियो पसंद आए जरूर फीडबैक करिए। RK TRADING मोबाइल ऐप को डाउनलोड कर लिए, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल्स के लिए। और अगर आप स्विंग Trading ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं, प्रीमियम स्विंग Trading ग्रुप में, तो मेरे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करें। Espresso, Fire, slash Blue, Angel One, Zerodha, Samco किसी एक में, फिर मैं आपको अपने प्रीमियम स्विंग Trading ग्रुप में ऐड कर लूंगा। संडे 4 दिसंबर 2022 को रविवार दोपहर 12 बजे एक वेबिनार, वेबिनार ऑर्गेनाइज हो रहा है मेरे मोबाइल ऐप पर, जो BTST और STBT को लेकर, जिसमें आप BTST STBT trade कैसे करना चाहिए, क्या इंडिकेटर यूज करना है, क्या स्टॉक सिलेक्शन प्रोसेस है, किस तरह से आप चीज़ों को देख सकते हैं, उसके बारे में वहां पे विस्तार से आपको बताया जाएगा। मेरे मोबाइल ऐप के थ्रू आप इनरोलमेंट ले सकते हैं। BTST और STBT का HEALING STRATEGY आप जरूर ज्वाइन करें। चलिए शुरुआत करता हूँ फाइनेंशियल स्टॉक से। सबसे पहले देखेंगे कि उसके बाद फिर मैं आपको IT दूंगा और उसके बाद हो सका तो मैं आपको फार्मा भी दूंगा, अलग-अलग वीडियो करके मिलेंगे। तो सबसे पहले फाइनेंशियल से शुरुआत करता हूँ, एक्सिस बैंक, और इसका वीकली चार्ट पे हम लोग बात करेंगे, सारे स्टॉक्स के वीकली चार्ट, क्योंकि सप्ताह का विश्लेषण करना निहायत ही जरूरी है। अब ये वीकली चार्ट पर कन्वर्ट हो गया और ये है एस्प्रेसो का बिंजे का डेस्कटॉप टर्मिनल, जो कि आप अकाउंट ओपन कराते हैं तो आपको मिल जाता है बाय डिफॉल्ट। बहुत ही जबरदस्त टर्मिनल है। एक्सिस बैंक का जो सपोर्ट आ रहा है दोस्तों, जब तक ये 820 के ऊपर है आपको डरना, घबराना, थरथराना, कपकपाना बिल्कुल भी नहीं है। 820 के ऊपर मजबूत रहेगा और 905 के ऊपर और भी मजबूत हो जाएगा, जो 920 तक लेके जाएगा। 920 के ऊपर अगर ये सस्टेन कर गया तो आपको ये 950 तक के लेवल दिखा सकता है। बजाज फिनसर्व की तरफ चलें तो बजाज फिनसर्व में आप पोजीशन देखें वीकली बेसिस पे थोड़ा कमजोर होता हुआ दिख रहा है, लेकिन आपको याद रखना है जैसे ही 1600 वीकली बेस पे ध्यान रखिए, 1600 को ये ब्रेक कर जाना, आपको सेल मार देना, आपको रुकना नहीं है, आपको सेल करना है। 1600 के नीचे अगर ये चला गया, ये देख रही है इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया, तो आपको सेल मारिए, आपको 1550 तक के लेवल बन जाएगा। तो बाउंस करने के लिए सही जगह है और अगर गिरावट के लिए भी बिल्कुल फिट जगह है। बजाज फाइनेंस पे देखिए, और एक्चुअली वो बजाज फिनसर्व था और ये है बजाज फाइनेंस, ठीक है। और बजाज, बजाज फाइनेंस में जो पोजीशन अभी हम लोग नहीं करेंगे, पोजीशन में थोड़ा कंफ्यूजन इसलिए हो रहा है, 6600 के नीचे जाने पे कमजोर होगा और अगर ये अप साइड में ब्रेक करता है 6850 को तो फिर पॉजिटिव होगा, जो 7000, 7100 तक लेके जा सकता है। चोला फाइनेंस की बात कर लें तो देखिए चोला फाइनेंस इसी जगह से सपोर्ट ले रहा है, 680 85 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इसके नीचे गिरने पर गिरावट हो जाएगा। पोजीशन पॉजिटिव होने के लिए आपको 735 के ऊपर निकालना है तो 760 तक के टारगेट मिल जाएंगे। HDFC, सी की बात कर ले, एच डी एफ सी का WEEKLY चार्ट ये लिमिटेड है, H D F C limited, एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है ये स्टॉक। तो इसके ऊपर 2720 के ऊपर निकलने के बाद आपको मूवमेंट बनेगा जो कि 2750 से लेकर 2800 तक लेके जा सकता है। अगर गिरना होगा तो इसको 2600 के नीचे बेचना है, उसके पहले बिल्कुल भी नहीं बेचना है। H D F C A M C की बात कर ले तो H D F C A M C ये भी WEEKLY चार्ट पे हम लोग देखेंगे, WEEKLY चार्ट पे पॉजिटिव मूवमेंट है। देखिए ध्यान रखिए H D F C A M C बहुत ही बढ़िया। अगर ये ऊपर की साइड में मंडे को ब्रेक करता है 2170 को, तो पोजीशन बनेगा 2225 से 30 तक के, और हो सकता है आपको बड़े टारगेट 2300 भी देखने को मिल जाए। H D F C bank की बात कर लें तो BANKNIFTY को चलाने में इस स्टॉक का एक बहुत बड़ा हाथ रहा और धीरे धीरे ये स्टॉक 1600 पर आ चुका है। 1640 से 45 के ऊपर निकलेगा तो आपको ये 1720 तक के लेवल भी दिखा सकता है। गिरावट होगा तब जब ये 1590 के नीचे आ जाएगा तभी सेल करेंगे, अदरवाइज नहीं करेंगे। H D F C life, ओह मैंने कल भी वीडियो बना के दिया था, आप इस स्टॉक को जाके देखिए, जो फैंटास्टिक फोर करके एक वीडियो दिया है, आप उसके अंदर देखेंगे तो मैं आपको उसमें मैंने H D F C life के बारे में भी बताया। स्टॉक आने वाले समय में और भी बेहतरीन मूवमेंट करके दे सकता है। इस स्टॉक्स में अगर आप ध्यान दें तो WEEKLY चार्ट पे भी एक बॉक्स में फंस गया है। इस बॉक्स के ऊपर निकले बाद और भी आपको बड़ा मूवमेंट देखने को बनेगा। बने रहें जिनके पास भी है। आईसीआईसीआई बैंक, याद रखिए कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह यहाँ पे है नहीं, इसलिए मैं अपना व्यू बता रहा हूँ, रिसर्च बता रहा हूँ, एनालिसिस बता रहा हूँ। आप उसमें ट्रेड अगर लेते हैं तो आप अपने भी रिसर्च एनालिसिस जरूर कर लें। तो 945, 43, 44, 46 ये सब रेजिस्टेंस एरिया है आईसीआईसीआई बैंक का WEEKLY चार्ट पर। जैसे ही ब्रेक करता है आपको 1000 के लेवल देखने को मिल सकता है। थोड़ा रुकने का चांस बनेगा, अगर 900 के नीचे आता है थोड़ा रुक सकता है, गिरावट आ सकता है। आईसीआईसीआई की बात करें तो हमें 1185 से 1190 के ऊपर पोजीशन लेने की कोशिश करना है, उसके पहले नहीं लेना है। ये सस्टेन कर रहा है कि रेंज में फंसा हुआ है, इस रेंज के ऊपर पोजीशन लेंगे। आईसीआईसीआई प्रू लाइफ देखिए गिरावट आया है इसमें, अब इसके पास जो सपोर्ट एरिया है वो है 430, यही इसका एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। 430 के नीचे जब तक नहीं जाता है गिरावट में आपको टेंशन नहीं लेना है। बीच बीच में बाउंस देखने को मिलेगा, इस बात का ध्यान रखना है, बीच बीच में बाउंस देखने को मिलेगा। तो इस स्टॉक्स में अभी थोड़ा सा वेट एंड वॉच करके चल सकते हैं। चार सौ पैंसठ सत्तर के ऊपर निकलने बाद ही मूवमेंट होगा। IEX Indian energy exchange, देखिए इसमें अभी बहुत सारी खबरें आ रही है, आईईएक्स में बाय बैक की खबरें आ रही है, तो इसके वजह से इसमें मूवमेंट आपको मिल सकता है। एक सौ पैंतालीस, एक पचपन के आसपास का मान के चलते हैं, एक सौ तिरपन, चौवन, पचपन ऊपर निकलेगा तो 165 तक के टारगेट आपको दिखा सकता है। कोटक बैंक की बात कर ले, कोटक बैंक में पोजीशन 2010 के ऊपर बनेगा, उसके पहले हम लोग नहीं बनाएंगे। अगर किसी कारण बस 1920 को नीचे ब्रेक करता है तो सेल कर देंगे, 1850 तक नीचे आ सकता है। मुथूट फाइनेंस काफ़ी अच्छा गिरावट रहा, फिर वहां से बाउंस किया, तो मुथूट फाइनेंस 1140 के ऊपर जब तक नहीं जाए WEEKLY चार्ट पर बिल्कुल पोजीशन मत बनाइए। पीएफसी पावर फाइनेंस की बात कर ले, जबरदस्त मूवमेंट, देखिए पिछले बार भी मैंने यहाँ पे बताया था कि पीएफसी में एक ब्रेकआउट आ रहा है, आप यहाँ पे देख रहे हैं तीन बार से रेजिस्टेंस लिया, तीन के चार बार भी आप कह सकते हैं ज़बरदस्त रेजिस्टेंस लिया, उसके ऊपर निकल गया, बहुत ही शानदार। अब लगभग लगभग ये टारगेट हो चुके हैं कंप्लीट। मैंने पीएफसी पावर फाइनेंस दिया हुआ था अपने स्विंग Trading में, ज़बरदस्त आया यहाँ से। अब 140 के ऊपर निकलता है तो 145 तक के टारगेट बनेगा, अदरवाइज थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगा। प्रॉफिट बुकिंग अगर आता है तो 128 तक वापस नीचे आ सकता है। आरईसी की बात करें, इसमें भी सेम पोजीशन है। आरईसी में भी आप देखिए पोजीशन लेंगे एक सौ दस रुपये के ऊपर। देखिए यहाँ पर एक नज़र रखना है, 110 के ऊपर आरईसी में पोजीशन बनाएंगे, उसके पहले नहीं बनाएंगे। तो 110 के ऊपर जैसे निकलता है आपको एक बार 115 से 20 18 तक के टारगेट आराम से मिलेगा आरईसी लिमिटेड में। नज़र रखें, बेहतरीन मूवमेंट है, वॉल्यूम भी बहुत अच्छा बना हुआ है। इसके अलावा दोस्तों हम लोग एसबीआई कार्ड की तरफ बढ़े तो एसबीआई कार्ड में मूवमेंट बन सकता है आने वाले समय में ज़बरदस्त तरीके से। देखिए 770 के नीचे अगर जाएगा तब खराब होगा, उसके पहले खराब होने के चांस कम बनेंगे। 770 इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। पॉजिटिव कब हो सकता है तो दो कंडीशन में, या तो ये 820 के ऊपर सस्टेन कर जाए या 810 के ऊपर ब्रेकआउट कर दे। 810 के ऊपर निकलता है तो 820 और 820 के ऊपर निकलता है 830 से 850 तक के टारगेट आपको एसबीआई कार्ड में भी देखने को मिल सकता है। ध्यान रखें, नजर रखें। इसके अलावा हम लोग एसबीआई लाइफ की तरफ बढ़े तो एसबीआई लाइफ ने भी अच्छा मूवमेंट किया, सपोर्ट को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट किया। ये रेजिस्टेंस था, सपोर्ट बन चुका है, तो हमें यही सपोर्ट को पकड़ के चलना होगा 1155 से 60 का। इसके नीचे आने पे गिरावट होगा, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब चलते हैं एसबीआई की तरफ। तो हमारा जो लंबा समय टारगेट था वो टारगेट लगभग लगभग आ चुका है। 600 का पहला टारगेट अचीव हो चुका है। अब जो टारगेट होगा वो 670 के टारगेट बनेंगे आने वाले समय में। हम लोग का छह सौ सड़सठ तक का टारगेट था, छह सौ सड़सठ मिलना चाहिए और वो देखिए देखिए 60 पॉइंट बचा, मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा टाइम लगेगा, एक बार में तो नहीं देगा, पर जो व्यू आ रहा था हम लोगों ने पिछले दो महीना पहले एनालिसिस किया था, उस वक्त स्टॉक चार सौ साढ़े चार सौ पे था और वहाँ से स्टॉक आ चुका है छह सौ पे। तो एक अच्छा मूवमेंट बना है और अभी और भी बन सकता है मूवमेंट एसबीआई में। ट्रेल करते चले अपने स्टॉप लॉस को। फिलहाल जो पोजीशन है आपके पास उसका स्टॉप लॉस पाँच सौ पचास रुपए के आसपास का लेके चल सकते हैं। एसआर ट्रांसफिन की बात करते हैं, देखिए एसआर ट्रांसफिन में पोजीशन चौदह सौ के ऊपर बनाइए, अभी नहीं, खतरा है, अभी चौदह सौ के ऊपर जाएगा तब फिर थोड़ा सेफ हो जाएगा, अदरवाइज अभी थोड़ा अवॉइड करके चलेंगे। तो ये था दोस्तों NIFTY के फाइनेंशियल स्टॉक। अच्छा, इसी के साथ साथ मैं कर देता हूँ आपको BANKING STOCKS के एनालिसिस। तो बैंकिंग में मैंने आपको तो Axis bank, ICICI bank, HDFC bank वगैरह कर ही दिया है। कुछ बैंकिंग हैं जो मैं यहाँ पे आपको कर देना चाहूँगा और वो भी WEEKLY बेसिस पे। तो जैसे मैं यहाँ पे वीकली चार्ट लगा देता हूँ और एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करेंगे। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक में हमें साफ क्या दिख रहा है कि ब्रेकआउट बन सकता है, लेकिन हमें इस ट्रेंड लाइन के ऊपर निकालना पड़ेगा। देखिए ट्रेंड लाइन एक हर्डल है इसके ऊपर, इसलिए छह सौ पचपन से साठ के ऊपर जाने के बाद ही मूवमेंट आएगा, अदरवाइज कोई दिक्कत नहीं है। पाँच सौ पचहत्तर के आसपास का सपोर्ट है। एक्सिस बैंक जो कि मैंने पहले ही बता दिया, बंधन बैंक इसका पूरा डिटेल एनालिसिस करके आपको मैंने दिया है फैंटास्टिक फोर वाले वीडियो में।
दो सौ बीस, पच्चीस, तीस ये सब हर्डल है नियर में, उसके ऊपर अगर निकलता है तो दो सौ चालीस से पचास के टारगेट बनेगा। बैंक ऑफ बड़ौदा इस स्टॉक्स ने आउट परफॉर्म किया ज़बरदस्त। बैंक ऑफ बड़ौदा मेरा ऑलरेडी होल्डिंग है इसमें, मैं पहले ही बता दूं तो ज़बरदस्त तरीके का इसने ब्रेकआउट किया, मूवमेंट किया और ये स्टॉक एक अच्छा काम करता हुआ चल रहा है। एक सौ तिहत्तर चौहत्तर एक हर्डल है, उसके ऊपर अगर ये निकल जाता है तो एक सौ अस्सी से पचासी तक के टारगेट आने वाले समय बैंक ऑफ बड़ौदा में मिल सकता है। गिरेगा भी तो एक सौ पचास के आसपास आके सपोर्ट ले लेगा। बैंक ऑफ इंडिया की बात करें, इस सारे प्राइवेट सेक्टर बैंक ने ज़बरदस्त मूवमेंट, सॉरी पीएसयू सरकारी बैंक ने, सारे सरकारी बैंक ने ज़बरदस्त मूवमेंट दिखाया। आप वीकली चार्ट को भी अगर आप देखें, आप कहीं से भी देखें, आपको निराशा देगा ही नहीं, ज़बरदस्त सरकारी बैंकों में रैली आया। और कहीं से भी देखिए, एक सप्ताह, दो सप्ताह, तीन, चार, पाँच, छः, ज़बरदस्त। अब ये आ चुका है अपने हर्डल पर, हमें इसके ऊपर का ब्रेकआउट चाहिए। अगर ये इसके ऊपर निकाल देता है तब, यानी सतासी के ऊपर, देन आपको बड़े मूवमेंट फिर आपको मिलेगा जो एक सौ तक लेके जा सकता है bank of India. Canara bank, ये स्टॉक भी देखिए डेढ़ सौ से तीन सौ छब्बीस हो गया डबल का। आप दो सौ सत्तर का एक ट्रेलिंग स्टॉप लॉस यूज़ करिए, होल्ड करिए, और अगर ये वीकली चार्ट पर ब्रेकआउट करता है तीन सौ पैंतीस के ऊपर तो तीन सौ पचास तक का नेक्स्ट टारगेट बनेगा। सिटी यूनियन बैंक, गिरावट अगर होता है सिटी यूनियन बैंक में तो ये एक सौ साठ पर आके रुक जाना चाहिए। इस एरिया पर ये आएगा, यहाँ से इस तरह से यहाँ इसको नीचे आना है और यहाँ से नीचे आने के बाद फिर यहाँ से ये बाउंस कर जाएगा। तो जिनको पोजीशन बनाना है इस एरिया के आसपास आप पोजीशन बनाइए, एक सौ साठ के आसपास अभी मत बनाइए। और अगर ये पहले निकल जाता है तो दो सौ के ऊपर पोजीशन बनाइए, पहले नहीं। फेडरल बैंक, इस स्टॉक्स में एक सौ चालीस से बयालीस का एक हर्डल है, इसके ऊपर निकलने के बाद ही आपको इसमें बड़ा ब्रेकआउट मिलेगा, एक सौ चालीस से बयालीस। ये भी स्टॉक काफ़ी वन वे रैली गया है और मेरा होल्डिंग है इस स्टॉक में फेडरल बैंक में, काफ़ी नीचे के भाव से मेरा इसमें होल्डिंग है और एक अच्छा प्रॉफिट ये स्टॉक देता हुआ दिख रहा है। एक सौ चालीस के ऊपर निकलने के बाद इसमें और भी मूवमेंट देखने को बनेगा। H D F C bank मैंने बता दिया, आई सी आई सी आई बैंक हो चुका है। I D F C first bank की बात करें तो देखिए इसमें ब्रेकआउट और भी आएगा। Sixty rupees, sixty rupees round number को पकड़े, उसके ऊपर ब्रेकआउट करता है तो सिक्सटी फाइव के टारगेट, सेलिंग करेंगे तो फिफ्टी फाइव के नीचे उसके पहले नहीं करेंगे। इंडियन बैंक थोड़ा रुक सकता है इंडियन बैंक, लेकिन दो सौ इक्यासी बिरासी को ब्रेक कर जाता है, दो सौ पचासी दो सौ नब्बे के टारगेट, दो सौ साठ के नीचे आने पर कमजोर हो जाएगा। इंडसइंड बैंक, इसने आउट परफॉर्म किया इस पूरे सप्ताह जबरदस्त, और मेरे ख्याल से और भी कर सकता है, आउट परफॉर्म कर सकता है, क्योंकि एक प्राइस चैनल है इसके पास में, इसको कहते हैं बुलिश फ्लैग पैटर्न। आप लोगों ने पढ़ा होगा, देखा होगा, समझा होगा। This is bullish flag pattern daily के चार्ट, वीकली के चार्ट पर। अगर इस बुलिश फ्लैग पैटर्न यानी कि इसका ब्रेकआउट होता है बारह सौ के ऊपर निकालता है तो आपको ये स्टॉक आने वाले समय में बारह सौ साठ तक के लेवल दिखा देगा। कोटक महिंद्रा बैंक, इसके लेवल मैंने आपको बता दिया। पीएनबी की बात कर ले, ओ जबरदस्त स्टॉक, जबरदस्त स्टॉक, मैंने एवरी डिप पर बाय करने के लिए बोला था इस स्टॉक में, जबरदस्त मूवमेंट भी बना है पीएनबी में। अभी पीएनबी का एक सपोर्ट हो जाएगा फिफ्टी रुपीज़, फिफ्टी के पास आए क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं और फिफ्टी सिक्स के ऊपर जाए तो सिक्सटी के लेवल बनेंगे। आरबीएल बैंक, इसके भी लेवल मैंने एक्चुअली बता दिया। तो आरबीएल बैंक के पास एक छोटा सा हर्डल है ऊपर की साइड में एक सौ साठ का, एक के ऊपर निकलेगा, अभी 150 के आसपास चल रहा है, तो फिर मूवमेंट आपको 170 से 80 का मिलेगा। एसबीआई बता दिया। यूनियन बैंक, इस स्टॉक्स ने भी 80 का लेवल को क्लेम कर लिया, 80.65 पैसे मेरा होल्डिंग है इस स्टॉक में, काफ़ी नीचे के भाव से, ये मैं पहले बता देता हूँ डिस्क्लेमर। काफ़ी ज़बरदस्त, इक्यासी रुपये के ऊपर निकल जाए तो पचासी के टारगेट बना के देगा। अगर गिरावट भी आता है तो सिक्सटी रुपीज़ इसका एक इंपॉर्टेंट स्टॉप लॉस है, वहाँ पे आके ये एक बार रुक सकता है सिक्सटी रुपीज़। तो फिफ्टी टू सिक्सटी अब बहुत ही अच्छा सपोर्ट बन जाएगा। येस बैंक की बात कर ले, देखिए लोग इसमें पोजीशन बनाते हैं इस वजह से कि छोटे प्राइस का स्टॉक है। देखिए छोटे प्राइस का स्टॉक है तो अपने करनी से है, है ना, अपने कर्म से है ये छोटे प्राइस का स्टॉक। किसी ने कहा नहीं था कि तुम छोटे प्राइस का हो जाओ, चार सौ रुपये का स्टॉक सोलह रुपये हो गया तो अपने कर्म से हो गया ना। तो जिसका कर्म खराब हो जाए, जिसका रेपुटेशन खराब हो जाए, समाज में अगर आपका रेपुटेशन खराब हो जाएगा तो आप कितना भी अच्छा काम करें लोग फिर भी आपको शक की नज़र से देखेंगे, ये समस्या हो जाता है। तो इसके साथ भी वही बात है, अठारह रुपये अठारह रुपये पच्चीस पैसे एक हर्डल अगर वो ब्रेक करेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा बीस रुपये तक जाने की कोशिश कर सकता है। तो दोस्तों ये था बैंकिंग स्टॉक पे मेरा वीकली व्यू। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें और RK trading mobile app को डाउनलोड नहीं किया तो डाउनलोड कर सकते हैं लाइव मार्केट में कॉल के लिए। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।